तो गुड मॉर्निंग, आज फ्राइडे का सत्र और एक सुपर बम्पर तेजी वाले थर्सडे के बाद सवाल यही है कि कल जो हमने रन रेट एकदम बढ़ाई थी, आ, क्या वो जारी रहेगी? अगर आप ग्लोबल संकेत देखें तो उसको लेकर थोड़ा सा संदेह है। गिफ्ट निफ्टी आपकी स्क्रीन पर कल की आतिशबाजी के बाद आज कुछ मुनाफा वसूली स्पेशली ओपनिंग पर दिखा रहा है, करीब बावन अंकों की गिरावट वहाँ पर बनती दिखाई दी है। ये ऐसा इसीलिए दिख रहा है क्योंकि कल शाम को अमेरिकी मार्केट्स में वहाँ पर भी हाई पर हाई लगते हुए दिखाई दिए थे, खासतौर नैस्डैक की अगुवाई में अच्छी खासी तेजी बनी और nvidia का स्टॉक खूब चमका, लेकिन जो मोमेंटम उस स्टॉक ने शायद आ, दिलाया वो ज्यादा समय तक टिका नहीं और ऊपरी लेवल से एक अच्छी खासी बिकवाली आई। उस पर डिटेल में बातचीत करेंगे जरूर। नीरज जी हमारे साथ हैं पूरा ग्लोबल सेटअप समझाने के लिए और ये बताने के लिए भी कि अमेरिका अपने हाइस पर टिक क्यों नहीं पाया कल। वीरू से ऑफ कोर्स कल समझ आ, कल के पूरे एक्शन के बाद आज के लिए क्या समीकरण बैठ रहे हैं, आज भारतीय बाजारों में कितनी तेजी का फॉलो ऑन असर आता हुआ दिखाई देगा या नहीं, उस पर बातचीत जरूर होगी। लेकिन पहले आपकी स्क्रीन पर लेकर आते हैं कल का सत्र और साथ ही साथ पिछले सात ट्रेडिंग सेशंस में जो निफ्टी, निफ्टी बैंक और मिड कैप ने किया है वो आपको दिखा दे। तो कल आतिशबाजी वाला सत्र था। इनफैक्ट निफ्टी फ्यूचर्स तेईस हजार पर पहुँचा, कैश में हम बाईस हजार नौ सौ तिरानवे तक का हाई छूने में कामयाब थे। तो ऑल टाइम हाई वाला दिन था, चाहे सेंसेक्स कहें, निफ्टी कहें या फिर मिड कैप इंडेक्स। और निफ्टी फिफ्टी आपकी स्क्रीन पर है, पिछले सात ट्रेडिंग सेशंस में साढ़े तीन परसेंट तक की तगड़ी तेजी दिखा चुका है। और निफ्टी फिफ्टी ही नहीं, कल तो इनफैक्ट हमने बड़ा पार्टिसिपेशन निफ्टी बैंक की तरफ से देखा। निफ्टी बैंक का हाल अगर आप देखेंगे, कल के सेशन में इंट्राडे में करीब सौ हजार पॉइंट की तेजी देखने को मिली थी। इवेंचुअल क्लोज 986 पॉइंट्स की बढ़त पर आया, लेकिन ध्यान रखिएगा कि धीरे-धीरे करके निफ्टी बैंक भी अपनी चाल को मजबूत करने में लगा है, कोशिश कर रहा है और कल वो एक बड़ा मूव आता दिखाई दिया। हालाँकि ध्यान रखिएगा निफ्टी बैंक अभी भी 1200 पॉइंट दूर है अपने ऑल टाइम हाई से। क्या उस तरफ बढ़ेगा या नहीं, उस पर आगे आएँगे। मिड कैप्स का भी योगदान पिछले सात ट्रेडिंग सेशंस में जोश देखने को मिला है। In fact mid cap index 3.37% तक के रिटर्न्स कमाने में कामयाब रहा है पिछले सात ट्रेडिंग सेशंस में। कल भले ही आधे परसेंट तक के गेन्स बनते दिखाई दिए हों। तो धीरे-धीरे करके कुछ कॉन्फिडेंस लौटा है मार्केट में। ग्लोबली हाउएवर स्थिति थोड़ी सी अभी भी कंफ्यूजन वाली है। भारतीय बाजारों के लिए सबसे बड़ा ट्रिगर ऑफ कोर्स वो जून फोर्थ को इलेक्शन का रिजल्ट है। उससे पहले कुछ वॉलेटिलिटी देखने को मिली, लेकिन अंडरलाइंग कहीं ना कहीं कॉन्फिडेंस है, वो स्ट्रेंथ देखने को मिला है। कल के बड़े मूव में हम ये मेंशन भी कर रहे थे कि कल बड़ा शॉर्ट कवरिंग का एक्शन था, स्पेशली बैंकिंग काउंटर्स में। उस डेटा पॉइंट को आगे डिटेल में समझेंगे, लेकिन ग्लोबल पिक्चर के बीच हमारा चमकना आ, क्या टिकाऊ रहेगा या नहीं? नीरज जी, कल तो लगा था कि भारतीय बाजार में जिस तरह की आतिशबाजी थी, जो nvidia से global cues हमने लिए थे, और फिर जब अमेरिकी मार्केट्स खुले लग, लग तो रहा था हमारे साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलेंगे, वो हुआ नहीं, टिक नहीं पाए।
nvidia के बावजूद nvidia 9 परसेंट ऊपर कल बंद हुआ, लेकिन वो भी संभालने में कामयाब नहीं रहा। हालाँकि कंपेरेटिवली नैस्डैक उतना नहीं गिरा, वरना 600 के सामने 300 पॉइंट गिरना चाहिए था।
जी हाँ।
उसका कारण था कि कल बहुत ही इंपॉर्टेंट तीन चार डेटा आया यूएस में और उसने पूरा मूड ख़राब किया और उससे ये लगभग ये तय हो गया कि रेट कट बहुत मुश्किल होगा। वो डेटा क्या था पहले वो समझ लीजिए। pmi का नंबर जो होता है परचेज मैनेजर इंडेक्स, वो तीन डेटा आए इनके यहाँ। कल एक मैन्युफैक्चरिंग का जो pmi आया और वो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर, कमज़ोर इन द सेंस इकोनॉमी के लिहाज से 50.9 आया मई में और 50 था अप्रैल में, तो ये स्ट्रॉन्ग नंबर माना जाएगा। जब मैं नेगेटिव कह रहा हूँ तो वो रेट के लिहाज से कि उनको लग रहा है कि ये अगर इकोनॉमी इतनी बूमिंग है तो मुश्किल आएगी। दूसरा नंबर आया जो सर्विसेज pmi था, बहुत ही ज़बरदस्त नंबर 54.8 आया, एक्सपेक्टेशन 51.3 का था, बहुत ज़्यादा बढ़ के आया। फिर एक कंपोजिट pmi का नंबर आया, वो भी 54.4 आया, 51.1 के एक्सपेक्टेशंस के सामने। ये तीन नंबर ये दिखाते हैं कि इकोनॉमी में बहुत तेज़ी है अभी भी, और इकोनॉमी में तेज़ी है तो इन्फ्लेशनरी प्रेशर रहेगा, लगातार रहेगा। और यही बात फेड मिनट्स में कही गई थी कि इकोनॉमी अभी वो संकेत दे नहीं रही जिससे हमें लगे कि हम दो की तरफ बढ़ रहे हैं, डर लग रहा है, वो माहौल नहीं है। इसलिए ज़्यादातर फेड ऑफिशियल से कह रहे थे कि शायद हायर फॉर लॉन्गर चलेगा और कट की तो बहुत मुश्किल है। अब इसका कैसे मतलब निकाला US market ने, तो आपको बॉन्ड मार्केट देखना चाहिए। बॉन्ड मार्केट में कल थोड़ा सा 10 साल का बॉन्ड उनका ऊपर आया, लेकिन उससे भी ज़्यादा अगर आपको और क्लैरिटी के साथ समझना तो स्वैप्स को देखना चाहिए। स्वैप्स ने कल हमने बात की थी जब आशीष थे यहाँ पे कि 0.4 परसेंट का कट एक्सपेक्ट कर रहा है, वो भी दिसंबर में, और एक दिन के अंदर वो घट के 0.25 परसेंट आ गया है। तो स्वैप मार्केट जो होता है वो सबसे ज़्यादा क्लोज होता है इकोनॉमी को रीड करने के लिए। तो बॉन्ड और स्वैप मार्केट बिल्कुल क्लियरली बता रहा है कि उनको रेट कट की उम्मीद लगभग नगण्य है, 0.25 परसेंट वो भी दिसंबर में, और पता नहीं होगी कि नहीं होगी। तो जब ये बॉन्ड मार्केट इंडिकेशंस आए तो फिर ज़बरदस्त बिकवाली आपको मेन इंडाइसेस में देखने को मिली। डाउ जोन्स चूंकि ओल्ड इकोनॉमी वाला था, और क्यों सबसे ज़्यादा डाउ गिरा, क्योंकि सर्विसेज सेक्टर की जो pmi है, सर्विसेज सेक्टर का जो इन्फ्लेशन है वो बहुत स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, तो वहाँ तगड़ी गिरावट हुई। नैस्डैक में गिरी, एस एंड पी में गिरी।
कंपेरेटिवली आप देखेंगे कम गिरे, वो इसलिए सिर्फ क्योंकि nvidia ने बचाया। nvidia हैवी वेट शेयर है दोनों इंडेक्स में, एस एंड पी में भी और नैस्डैक में, इसीलिए उसकी 9% की तेज़ी ने इन दोनों इंडेक्स को थोड़ा सा बचा लिया, अदरवाइज ये भी बुरी तरीके से गिरते। लेकिन वन वर्ड ये है कि गजब की प्रॉफिट बुकिंग है। एक दिन में बड़े लंबे समय बाद इतनी बड़ी प्रॉफिट बुकिंग आई। ये सिर्फ प्रॉफिट बुकिंग है, नए जो शॉर्ट्स लोग क्रिएट नहीं कर रहे हैं कि इसको बेच के चलें अभी, तो प्रॉफिट बुकिंग का एक दिन था और ये फिनोमेना ग्लोबल था। यूरोप में देखिए आप, एमएससीआई का वर्ल्ड इंडेक्स देखिए आप, स्टॉक 600 इंडेक्स देखिए आप, या आप वापस आइए तो यहाँ एशिया में आप देखिए, जापान में इन्फ्लेशन नंबर आया, थोड़ा गिर के आया, 2.77 2.5 आया और वहाँ का 400-500 पॉइंट इंडेक्स गिर गया। चाइना का ड्रैगन इंडेक्स भी करीब 4% गिरा है कल यूएस में, जो चाइना की यूएस लिस्टेड कंपनीज हैं। तो complete profit booking session globally कल देखा गया और वो हर सेगमेंट में था, वो चाहे कमोडिटी हो, चाहे क्रूड हो, चाहे गोल्ड हो, इक्विटीज़ हो। तो ये कल का सिनेरियो था। अब कल इंडियन मार्केट ने एकदम अपोजिट पोजीशन ले रखी थी, आज देखते हैं कैसा हुआ, लेकिन प्रॉफिट बुकिंग
हाँ, वो एक तो आ, हमारी तेजी इनको रास नहीं आ रही है क्या?
नहीं, हम लोगों ने सेंस तो कर लिया था कि ठीक रहेगा, लेकिन मामला शाम को थोड़ा उल्टा हो गया उधर।
आ, क्योंकि जब हम तैयारी करके गए थे क्लोजिंग की तो सिचुएशन बहुत ही अच्छा दिखाई दे रहा था। आ, तब और अब वाले डेटा में साफ रिफ्लेक्ट कर रहा है क्योंकि डाउ करीब 39,754 पर था और ऑफ कोर्स ओवरनाइट वो बिकवाली आई है, तो सिचुएशन अभी काफी बदली हुई दिखाई देगी। इनफैक्ट 10 ईयर बॉन्ड ही नहीं, वो 2 ईयर बॉन्ड भी 5% के आसपास इंच अप कर रहा है,
2 ईयर, 10 ईयर, 30 ईयर सारे बॉन्ड यील्ड ऊपर गए, हाँ, सारे गए ऊपर।
है ना?
अच्छा, इसको थोड़ा डॉट में देखिए आप, हम लोग 2-3 दिन से हँसी मजाक में चर्चा कर रहे थे कि गोल्डमैन सैक्स के हेड कह रहे हैं, जेमी डायमंड कह रहे हैं, गुंडाल्च कह रहे हैं, सारे लोग कह रहे हैं, और अब फाइनली वो नंबर pmi का सामने है आपके, तो डर तो लगना स्वाभाविक है,
जी हाँ। तो एक्चुअली मैं एक चीज ये भी ऑब्जर्व कर रही थी कि अब तक इन्फ्लेशन के सहारे ही कह रहे थे कि वो रेट कट जल्दी आएगा, अभी इन्फ्लेशन का ही सबसे बड़ा डर बना हुआ है, तो गणित इन्फ्लेशन के आसपास ही बैठ रहा है।
राइट। हाँ, सारी गणित इन्फ्लेशन के आसपास है, बल्कि कुछ लोग कह रहे हैं स्टैगफ्लेशन बहुत खतरनाक हो सकता है, बहुत ही हार्ड लैंडिंग होगी, ये जेमी डायमंड का कहना है। कल उन्होंने ये बात फिर कही।
जी हाँ,
इसमें सिर्फ एक ही सिल्वर लाइनिंग है कि आपकी अर्निंग्स बहुत ही स्ट्रांग है, तो ये कॉन्ट्रा बैठता है कि इकोनॉमी इतनी स्ट्रांग है मार्केट क्यों गिरेगा, मार्केट इस डर से गिरेगा कि आगे क्या होगा। तो अब पता नहीं, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि ये सिर्फ प्रॉफिट बुकिंग है, नए शॉर्ट्स नहीं क्रिएट हो रहे हैं, लेकिन आगे क्या सिचुएशन बनती कह नहीं सकते। अर्निंग्स पे टोटल डिपेंडेंसी है।
ओके, अर्निंग्स पर टोटल डिपेंडेंसी, लेकिन अच्छी अर्निंग्स भी ज्यादा समय तक बाकी मार्केट को ऊपर रख नहीं पाई हैं कल। यही कल का सबसे बड़ा एबरेशन था या फिर आयरनी थी आप कह सकते हैं। आ, तो अब भारतीय बाजार और भारतीय बाजारों में जो चमकदार धमाकेदार तेजी बनी है, वीरू, कल जो हम गुरमीत से भी पूछ रहे थे कि क्या एफ आई आईज की वापसी हुई है, आंकड़े तो साफ हो चुके हैं। कैश मार्केट में मेरे ख्याल में इस महीने की सबसे बड़ी खरीदारी 4,671 crore and across the board, चाहे वो निफ्टी फ्यूचर्स हो, निफ्टी बैंक फ्यूचर्स हो, तेजी के आंकड़े देखने को मिले हैं। Index futures, stock futures, cash हो या फिर फ्यूचर्स में एफआईआई थोड़ा सा लौटे जरूर हैं।
Harshita, good morning. Good morning Neeraj ji. देखिए हर्षिता, एक और बात, वो बात थी कि कैश आएगा। दूसरी बात आपने याद की जो आप और मैं कर रहे थे क्लोजिंग में कि एक सब्सटेंशियल शॉर्ट कवर होगा इंडेक्स में। हर्षिता, तीन मई को आपने बाईस आठ सौ छुआ था, उस दिन शुक्रवार को रिवर्सल आ गया था। एक लाख उन्नीस हजार कॉन्ट्रैक्ट से आप लोग करीब करीब दो लाख छप्पन हजार कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट कॉन्ट्रैक्ट ट्रेजेक्टरी में चले गए थे। कल एफ आई आईज ने दो लाख उन्नीस कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट साइड में जो खड़े थे उनको कवर करके, अब आप समझ लीजिए कल छियासी हजार कॉन्ट्रैक्ट लॉन्ग गए, पैंतीस हजार कॉन्ट्रैक्ट शॉर्ट कवर हुए। यानी अब वो कल दो लाख उन्नीस हजार कॉन्ट्रैक्ट से शॉर्ट कवर करके मात्र अट्ठानवे हजार शॉर्ट, यानी करीब करीब कल एक लाख इक्कीस हजार नेट शॉर्ट कवर हुए कॉन्ट्रैक्ट, यानी कैश में बाइंग और जो इंडेक्स में थ्रस्ट था वो था शॉर्ट कवरिंग का। हर्षिता, कल का हमारी अप्रोच क्या थी? देखिए, either we will buy weakness towards five two six, five five zero और स्ट्रेंथ कब आएगी सिक्स सिक्स वन। जैसे ही वो पिवट पॉइंट कटा स्ट्रेंथ, फिर हमने बेस्ट केस में सोचा था आठ सौ तेरह, आठ सौ तेरह के बाद कंप्लीटली शॉर्ट कवरिंग वेव में चला गया इंडेक्स। फिर मैंने जो अपने टारगेट्स रिवाइज किए वो थे नाइन थर्टीन तक, हालाँकि ये तेईस हजार की ट्रेजेक्टरी तक भी गया। शॉर्ट कवरिंग का कोई पैमाना नहीं होता, पचास, सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ पॉइंट वो कुछ भी हो सकती है, बट आप एक अनचार्टेड ट्रेजेक्टरी में हैं एंड स्पेशली निफ्टी। आज की रैली में या फिर कल की रैली के बाद आज के सेटअप में एक चीज थोड़ी डाउटफुल है। कल की रैली में एक बड़ी चीज थी बैंक्स, दूसरा था रिलायंस, तीसरे थे मेटल्स जिन्होंने आखिरी में अपनी भूमिका निभाई, और एक पिलर जो कि सुबह से हमारे साथ खड़ा था हर्षिता, वो था निफ्टी आईटी, जिसने कल एक एक्सपेक्टेड रैली के, के, के मद्देनजर एक बड़ा मूव दिया था। 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज काट के एक बड़ा स्विंग जनरेट किया लोअर लेवल से भाग के। निफ्टी आईटी की अगर रैली पंचर होती है थोड़ा बहुत डिसअपॉइंटमेंट लेके आ सकती है आज के सेशन में। तो मैं आई थिंक इस पॉइंट को यहां पर फैक्टर इन करूंगा कि आपको आज के ट्रेड में निफ्टी आईटी पे और आईटी स्टॉक्स पर नजर रखनी है। हर्षिता, अब हम देखिए एफ आई एस के स्टैट्स को हमने देख लिया है, mega cash buying, substantial short covering, इस, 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 इस बाजार को कैसे अप्रोच करें। Nifty bank holds better reward in comparison to Nifty, but एक बात याद रखिए, रिलायंस एक बहुत अहम भूमिका में है। अब ये तीन हजार के कॉल राइटर्स को ट्रैप करने के फिराक में है। कल इसने, परसों इसने ऐसा ही किया। तो दो तीन पॉइंट्स हैं जिस पर आपको नजर रखनी है। मैं कैसे इस बाजार को अप्रोच करूंगा निफ्टी के ट्रेड को? मैंने कल भी कहा था कि पोजिशनली ट्रेड कैरी कर सकते हैं आप, कोई दिक्कत की बात नहीं है। एक बात याद रखिएगा, अब आप एवरेजेस से बहुत दूर हैं हर्षदा, शॉर्ट टर्म टेन ट्वेंटी से बहुत दूर आ चुके हैं। आपको रेफरेंस लेना पड़ेगा पुट राइटर से। तेईस हजार पे कॉल राइटर है, वीक है और strong substantial put writing visible है बाईस आठ सौ पे, बाईस सात सौ पे। यानी जब आपके पास एवरेजेस का अभाव है, आपको रेफरेंस, आपको बेस तराशना है पुट राइटर्स के जोन में। सो दैट्स two two eight double zero और to to seven double zero और तेईस हजार एक हर्डल है। प्लीज स्क्रीन पे लेके आइए लेवल्स। देखना है आपको बैंक्स को, रिलायंस को और निफ्टी आईटी को। बट जो हम बात कल क्लोज में भी कर रहे थे हर्षदा, अ कंट्रोल डिप, उसको आपको बाय करना पड़ेगा। पोजिशनली आप लॉन्ग रहिए, as a day trader base one लेके आइएगा स्क्रीन पे। बेस वन वो आपकी स्क्रीन पे जो आ रहा है उसमें बाईस आठ सौ सतहत्तर आठ सौ इकतीस, ये एक ऐसा जोन है जिसको आप प्लस माइनस अगर आप देखें टेन ट्वेंटी पॉइंट्स बाय कर सकते हैं। बेस टू मिल जाए तो और अच्छी बात है हर्षदा। इस क्लस्टर में आपको अपने रिवॉर्ड्स को अच्छा करना है तो आपको डिप्स को ही बाय करना पड़ेगा। ऑन द हायर साइड फिर याद रखिएगा, एक है बेस, एक है थ्रेशोल्ड पॉइंट। अगर बाईस नौ सौ इक्यानवे और तेईस हजार तैंतीस की ट्रेजेक्ट्री कटती है हर्षदा, तो जो नया क्लस्टर खुल जाएगा वो है तेईस एक सौ दस, तेईस एक सौ इक्यानवे और तेईस दो सौ अड़तालीस। सो एज अ ट्रेडर उस पर फोकस कीजिएगा। नाउ निफ्टी बैंक, जैसे कि मैं कह रहा हूं कि ये एक better risk reward ratio hold करता है क्योंकि अभी अपने ऑल टाइम हाई से दूर है। प्लेसमेंट अच्छी है और अड़तालीस पाँच सौ पे स्ट्रॉन्ग पुट राइटर्स हैं, उनचास हज़ार पे इमीडिएट कॉल राइटर है। मेरी अप्रोच क्या रहेगी, बेस लेके आइएगा स्क्रीन पे और बेस परसिस्ट करता है पहला। फिर कह रहा हूं आप एवरेजेस से दूर हैं हर्षदा, आपको रेफरेंस लेने का पड़ेगा पुट राइटर्स से। 48 5 10 3 4 5, any dip towards base one it's a buy. ऊपर के साइड में अगर आप एक डे ट्रेडर हैं तो रेजिस्टेंस वन आपका एक प्रॉफिट टेकिंग जोन होगा और उसमें थोड़ा सा प्रॉफिट लीजिएगा। निफ्टी बैंक का नेक्स्ट स्विंग टुवर्ड्स 49345558 और 764 ये तब खुलेगा जब आप उनचास हजार इक्यानवे की ट्रेजेक्टरी को पार कर देंगे। हर्षदा।
हम्म, तो क्लियरली मोमेंटम होपफुली जारी रहने की पूरी पूरी उम्मीद और उन लेवल्स का ध्यान रखना है। होपफुली एक मौका अगर गिफ्ट निफ्टी जैसा कह रहा है कि थोड़ी सी नरमी देखने को मिलेगी। अच्छा बाय द वे तिरपन पॉइंट नीचे थे हम जब कारोबार इस कार्यक्रम की शुरुआत की थी, अब अड़तीस अंकों की ही गिरावट देखने को मिल रही है। तो लेट्स सी कि जैसे जैसे क्लोजिंग की तरफ आते हैं गिफ्ट निफ्टी की चाल कितनी सुधरती है या बिगड़ती है। फिलहाल तो थोड़ा सा सुधार ही देखने को मिल रहा है, लेकिन आज का दिन देखिएगा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट इसीलिए क्योंकि कई सारी खबरें हैं जिस पर मार्केट रिएक्ट करेगा। सबसे पहले तो वायदे बाजार के पर्सपेक्टिव से आपको ध्यान में रखना है इंटरग्लोब एविएशन का स्टॉक कल भी डे लो से एक रिकवरी देखने को मिली थी, अच्छे खासे ओ आई एडिशंस के साथ हमने क्लोज किया है। आज वो फॉलो थ्रू की उम्मीद है, इसीलिए क्योंकि मुनाफा दो गुना बढ़ता हुआ दिखाई दिया है। इनफैक्ट ये लगातार छठा क्वार्टर है जहां पर कंपनी ने मुनाफा कमाया, तो मुनाफा करीब अठारह सौ पचानवे करोड़ पर आया। रेवेन्यू के फ्रंट पर आप देखेंगे तो करीब छब्बीस परसेंट तक की ग्रोथ देखने को मिली है।
इबिटा लेवल में 48 परसेंट का इजाफा, मार्जिन्स भी अच्छे हैं, कैपेसिटी बढ़ रही है, पैसेंजर लोड फैक्टर भी अच्छा खासा बढ़ा है। इनफैक्ट इनका लोड फैक्टर 86 परसेंट के ऊपर स्टेडी रहा है। लेकिन कंपनी ने क्या कहा? कंपनी कह रही है कि अपनी कैपेसिटी इन्होंने करीब 22 परसेंट बढ़ाई है, साथ ही साथ Q1 में और 10 से 15 परसेंट की कैपेसिटी जोड़ी है, उसका फायदा मिलता हुआ दिखाई देगा। इन्होंने क्लियरली मेंशन किया है कि कुछ tailor made business product select routes पर आते दिखाई देंगे और ये अब तक की हिस्ट्री में इंटरग्लोब एविएशन के लिए एक बहुत बड़ी पहल मानी जाएगी, क्योंकि इंटरग्लोब एविएशन क्लियरली एक नो फ्रिल एयरलाइन थी और वो अब कह रहे हैं कि शायद कुछ रूट्स पर हम बिजनेस प्रोडक्ट लेकर आएँगे। तो वो एक और चीज़ है। ऑफ कोर्स टारगेट्स उन्होंने रखे हैं कि कितने और एयरक्राफ्ट्स वो ऑन बोर्ड करना चाहेंगे आने वाले समय में। तो इंटरग्लोब एविएशन बहुत ही तगड़ा क्वार्टर, वो स्टॉक आप रेडार पर रखेंगे। अब साथ ही कई सारी खबरें हैं जिसको आपने पचाना है। सबसे पहले तो डेवलपमेंट आ रही है आपकी एचसीएल टेक की तरफ से। ह्यूलेट पैकार्ड के साथ करार किया है, कम्युनिकेशंस टेक्नोलॉजी ग्रुप के कुछ एसेट्स खरीद रहे हैं, 225 मिलियन डॉलर में यह सौदा होता हुआ दिखाई देगा। एचसीएल टेक अपने टेलीकॉम वर्टिकल को और मजबूत करना चाहता है। साथ ही साथ यूपीएल और आरती इंडस्ट्रीज, कल मार्केट बंद होने के बाद साढ़े चार पांच बजे खबर आई थी कि दोनों कंपनियां दरअसल एक साझेदारी में आ रही हैं, 50-50 का जेवी है, जहां पर ये मैन्युफैक्चर और मार्केट करेंगे speciality chemicals. Focus basically amines पर रहेगा। ये लार्जली इंपोर्ट होते हैं, अब उसको मैन्युफैक्चर करने पर जोर दिया जाएगा। अब कंपनियां कह रही हैं कि Q one F Y twenty seven में कमर्शियल ऑपरेशन शुरू होंगे, लेकिन अगले दो से तीन सालों में करीब 400-500 करोड़ एनुअल रेवेन्यू कमाने की क्षमता ये जेवी और इस तरह का करार रखता है। तो दोनों स्टॉक्स इंपॉर्टेंट रहेंगे वॉच करने के लिए, और दूसरी तरफ इनका कॉम्पिटिटर एसआरएफ भी फोकस में रखेंगे। साथ ही साथ ट्रांसफॉर्मर एंड रेक्टिफायर, इनको अदानी ग्रुप से दो ऑर्डर मिले हैं, 359 करोड़ का एएल अनवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट की तरफ से आता हुआ दिखाई दिया, 161 करोड़ का वो ऑर्डर है और बाकी अदानी ग्रुप का करीब करीब 179 करोड़ का ऑर्डर आ रहा है। तो दो ऑर्डर्स दरअसल इनकी, इनके हाथ लगते हुए दिखाई दिए हैं। सन फार्मा भी एक स्टॉक है जिस पर नजरें रहेंगी। हम सब जानते हैं इनकी सब्सिडरी टैरो, वो इजरायली कंपनी, अब उसको न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज में डीलिस्ट करेंगे। डीलिस्ट इसीलिए होगी क्योंकि सन फार्मा में टैरो अब जुड़ जाएगी, मर्ज हो जाएगी और अगले 35 दिनों में दरअसल ये आ, पूरा सौदा होता हुआ दिखाई देगा। तो वो स्टॉक भी आज आप रेडार पर रखें। कल वैसे भी सन फार्मा अच्छा खासा करेक्ट हो चुका है खराब एबिट गाइडेंस की तरह की वजह से। आज by the way Sun Pharma advance research इनकी दूसरी सब्सिडरी के नंबर्स भी आएँगे। और ऑफ कोर्स कई सारे कैश मार्केट के नंबर्स हैं, जेके सीमेंट, सांधार टेक, गैब्रियल इंडिया, अच्छी क्वालिटी के नंबर्स कंपनियों ने पेश किए हैं। होनासा पर नजरें रहेंगी। जैगल जैसे स्टॉक्स जो रिसेंट लिस्टिंग है वहां पर परफॉर्मेंस काफी अच्छा रहा है। ये सारे शेयर आज इंपॉर्टेंट रहेंगे रिएक्शंस के तौर पर।
आज निफ्टी वाली दो कंपनियाँ हैं जिनके नंबर्स का इंतजार, हिंडाल्को और एनटीपीसी, उनकी भी बातचीत होगी आज दिन के दौरान जब वो नंबर्स आएँगे। एक काम करते हैं, लेते हैं एक ब्रेक। ब्रेक के बाद ऑफ कोर्स कमोडिटी करेंसी से क्या क्यूज मिल रहे हैं उसका भी जायजा लेंगे और कुछ और बड़े इवेंट्स जिस पर आपकी नजरें होनी चाहिए वो भी आपको बताएँगे। आप देख रहे हैं मॉर्निंग कॉल। गिफ्ट निफ्टी 40 पॉइंट नीचे गिरावट के संकेत दे रहा है, लेकिन कल भारतीय बाजारों में एक जोरदार तेजी वाला सत्र था। इस बीच ग्लोबल मार्केट्स में वो सेल ऑफ आया है, इसीलिए गिफ्ट निफ्टी की हालत भी थोड़ी सी नर्म दिखाई दे रही है। लेकिन करेंसी और कमोडिटी मार्केट से क्या क्यों लिया जाए वो अब आपकी स्क्रीन पर लेकर आते हैं। यहाँ पर हमने बात की केडिया कमोडिटी के अजय केडिया से, तो अजय का मानना है कि आज आपको गोल्ड में बिकवाली का मौका मिलेगा। टारगेट रहेगा 71,200 के आसपास, तो 71,900 के आसपास आप सेल करें। स्टॉप लॉस जरूर लगाइएगा 72,300 के करीब। वो तो कच्चे तेल में भी बिकवाली करने के पक्ष में है। 6320 के लिए शॉर्ट का एक मौका है, स्टॉप लॉस 6580 का। और अजय को लग रहा है आज कमोडिटी साइड में कॉपर बेस मेटल्स में भी कुछ वीकनेस दिखा सकता है, तो एमसीएक्स पर 880 के लिए एक शॉर्ट का ट्रेड इन्होंने पकड़ा है, 908 का स्टॉप लॉस सजेस्ट किया है। तो तीन कमोडिटीज जहां पर ट्रेड के मौके तीनों मंदी की तरफ ही ये पकड़ रहे हैं। चलिए फटाफट से मैं आपको बता दूं आज वो किन इवेंट्स पर नजरें रहेंगी। एक तो रिजल्ट्स के लिहाज से जैसे हम मेंशन कर रहे थे, दो दिग्गज कंपनियां जिन पर मार्केट ऑफ कोर्स कीनली अवेट करेगा नतीजे, हिंडाल्को, दूसरा है एनटीपीसी। एनटीपीसी में स्पेशली नंबर्स के साथ साथ ग्रीन एनर्जी के आईपीओ को लेकर क्या कुछ बयान आता है या नहीं वो देखना होगा। सन टीवी इंपॉर्टेंट है आज, हिंदुस्तान कॉपर इंपॉर्टेंट है, साथ ही साथ अशोक लेलैंड जैसी कंपनियां जो वायदे वाले साइड पर हैं। यूनाइटेड स्पिरिट्स के भी नतीजे आ जाएंगे और डिफेंस कंपनियों में कोची शिपयार्ड पर नजरें रहेंगी। जापान का इन्फ्लेशन डेटा आ चुका है, वहां पर कुछ ईजिंग देखने को मिली है। कुछ देर में आ, हम इंडिया के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स के डेटा पर भी नजर रखेंगे और वो इंपॉर्टेंट है, स्पेशली वो बम्पर बोनांजा जो आरबीआई की तरफ से आया, ये डेटा भी इनफैक्ट बॉन्ड मार्केट वाले लोग वॉच करते हैं कि फॉरेक्स रिजर्व्स की सिचुएशन क्या है, उस पर नजरें रहेंगी। अमेरिका की तरफ बढ़ेंगे तो आज ऑफ कोर्स फ्राइडे को उनका यूजुअल डेटा जो आएगा सो आएगा, लेकिन साथ ही यूएस फेड के जो बॉस्टिक साहब हैं वो एक स्पीच देने वाले हैं और वॉलर साहब की भी स्पीच लाइंड अप है, तो वहां से क्या कुछ क्यूज आएंगे या नहीं उस पर नजरें रहेंगी। बोर्ड बैठकों में रिजल्ट्स के लिहाज से इंपॉर्टेंट दिन है ही, लेकिन साथ ही बामर लॉरी के भी बोनस पर विचार होगा आज की बोर्ड बैठक में, तो वो एक और स्टॉक है जिस पर आपकी नजरें होनी चाहिए। तो बड़ा एक्शन ऑफ कोर्स देखने को मिलेगा कंसिडरिंग global cues नर्म, लेकिन कल हम एक बहुत हेडी तेजी के साथ मार्केट में आज फिर से लौटते हुए दिखाई देंगे और एफआईआईज की तरफ से जोरदार खरीदारी के आंकड़े फाइनली लौटे हैं।
आज याद रखिएगा जब आप नजर डालेंगे स्टॉक्स पर, भारत डायनामिक्स का स्टॉक स्प्लिट का एक्स डेट है टेन टू फाइव वाला, उस पर आपकी नजरें होनी चाहिए। और एक्स डेट है सोम डिस्टिलरीज के स्टॉक स्प्लिट की फाइव इज टू टू वाला, तो वो भी दोनों स्टॉक्स आपके रेडार पर होने चाहिए। आइनॉक्स विंड ने बोनस इशू जारी किया था, उसका भी आज एक्स डेट है। तो ये कुछ चीजें जिस पर आपकी नजरें होनी चाहिए। चलिए इसी के साथ वक्त हो रहा है आप सभी से इजाजत लेने का, लेकिन बने रहिएगा क्योंकि ब्रेक के ठीक बाद स्टॉक स्पेसिफिक्स पर क्या ट्रेड तेजी और मंदी का बन रहा है, नंबर्स के लिहाज से भी, खबरों के लिहाज से भी, उस पर हमारी खास पेशकश सीधा सौदा आपके लिए लेकर आएंगे ब्रेक के ठीक बाद।